Hello friends, four of wands divine tarot में मैं आदिति सिंह आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम देखने वाले हैं ठीक इस वक्त आपके पार्टनर की current feeling आपको लेकर के क्या है। तो स्टे ट्यून, क्विक अपडेट है। डिटेल रीडिंग रात को 10 से साढ़े दस के बीच में आती है, तो उसे भी देखना नहीं भूलिएगा। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, टैरो रीडिंग जो भी होती है एक वॉलेटाइल एनर्जी है जो कि टाइम के साथ साथ चेंज होती रहती है, तो कोई भी मेजर डिसीजन आपको सिर्फ टैरो के बेसिस पे लेने की ज़रूरत नहीं है। अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है, इसे सिर्फ एक गाइडेंस के तौर पे देखना है। collective रीडिंग है तो इसमें बहुत सारे लोगों की एनर्जी पिक होगी, तो ज़रूरी नहीं सारे पॉइंट्स आपसे रेजोनेट करें, तो जितना रेजोनेट करता है उतना रखिए, बाकी को जाने दीजिए। timeless रीडिंग है, मेरी ऑलमोस्ट सभी रीडिंग timeless होती है, तो जब भी आपके सामने आएगी इसमें कोई ना कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा, तो मेरी कोई भी रीडिंग आप कभी भी देख सकते हो। पर्सनल रीडिंग के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, जहाँ पे नंबर है जिस पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, कॉल नहीं करना है, पिक नहीं होगी। और इसके अलावा आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, उसकी लिंक भी वहाँ पे दी हुई है। डीप ब्रीथ लीजिए, अपने डिवाइन से प्रे करिए कि आपके सवालों के आपको सही जवाब मिले। उसके बाद अपने पर्सन जिसको भी ध्यान में रखकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनका चेहरा अपने माइंड में लेकर आइए और उनका नाम दोहराते रहिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर कर रखा है तो thank you so much and thank you so much आप लोगों के इतने सारे प्यार, सपोर्ट और कमेंट्स के लिए। मेरा सेकंड चैनल है लव एंड स्पिरिचुअलिटी इलेवन इलेवन, आप चाहें तो उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे सुबह दस दस पे एक रीडिंग आती है कि आपकी और आपके पार्टनर का मूड कैसा रहेगा, दिन कैसा जाएगा और आपके लिए divine guidance क्या है हमारे व्यूअर्स के लिए। और दो बजे रीडिंग आती है जिसके टॉपिक डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, तो आप जा करके उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हो। उसका लिंक आपको इस चैनल के होम पे मिल जाएगा। Please divine, I need only five cards. हम हमारे व्यूअर्स के पर्सन की current feeling ठीक इस वक्त हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। फाइनल शफल बाबा जी, ठीक इस वक्त हमारे व्यूअर्स के पर्सन की current feeling हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है, प्लीज़ डिवाइन बताइए। I need only five cards. Zodiac sign की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius and Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जी है। वैसे भी मजिशियन है तो सभी साइन आ गए, वैसे चारों एलिमेंट यहाँ पे हैं। आपके पर्सन की एनर्जी जो है वो कुछ इस तरीके की है कि आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि ये बहुत इमोशनल है आपके लिए, ये तेज़ी से एक्शन लेना चाहते हैं आपकी तरफ, बट क्या कर रहे हो आप, आप बहुत एटीट्यूड में हो, आप अपनी ज़िंदगी में खुश हो, अपनी ज़िंदगी में आप बहुत अच्छी पोजीशन पे हो सकते हो, सब कुछ बहुत अपनी कैरियर में बहुत अच्छा कर रहे हो, लाइफ में सबका आपका एक नाम, इज्जत, रुतबा है, बहुत क्या कहना चाहिए, सेल्फ लव की कंडीशन में हो, ठीक है। आप इनको ज़्यादा भाव नहीं दे रहे हो, बट ये आपके लिए इमोशनल है, इनको ऐसा लगता है, ठीक है, ऐसा। और आपकी इस एटीट्यूड ने जो कि सेल्फ लव की कंडीशन में है और जो क्वीन ऑफ वैंड्स की तरह है, मतलब एक पावरफुल पोजीशन पे है और सिर्फ अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, इस वजह से आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने इन्हें धोखा दिया है।
आप इनके बगैर खुश हो अपनी ज़िंदगी में, रो धो नहीं रहे। उस बात को लेकर के इनके अंदर थोड़ा सा गुस्सा है, और गुस्सा नहीं कह सकते, इनको ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने इन्हें धोखा दे दिया है, सब कुछ ख़त्म हो गया, बहुत बुरी तरीके से आपने इन्हें धोखा दे दिया, सब कुछ ख़त्म कर दिया है आपने, इन्हें ऐसा लग रहा है। ये इस रिश्ते पे काम करना चाहते हैं, ये इस रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं, चीज़ों को, फाइनेंसेस को काम करना चाहते हैं, फाइनेंसेस में मतलब पैसे पे काम करना चाहते हैं। और ये सब कुछ ये अपनी ज़िंदगी में वो आ, सबसे पहले तो आपके साथ आपकी तरफ एक्शन लेने के लिए साम दाम दंड भेद सब कुछ अपनाना चाहते हैं, ये एनर्जी है। दूसरी तरफ इनका ये है कि अपनी ज़िंदगी के हर क्षेत्र में ये बहुत अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं, ठीक है। ये स्पिरिचुअल होना चाहते हैं, डिवाइन पावर्स को भी लेना चाहते हैं, अच्छा इमोशनल भी होना चाहते हैं, ठीक है, फाइनेंशियल वाइज भी अच्छा होना चाहते हैं, पावरफुल भी होना चाहते हैं, फायर एनर्जी जो है वो भी इनके अंदर काफ़ी सारी हो। तो ये जीवन के हर क्षेत्र में खुद को परफेक्ट खुद को परफेक्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग चाहते हैं, आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, लेकिन इनको ऐसा लगता है कि आप अपनी ज़िंदगी में खुश हो, आपको कोई ख़ास फ़र्क इनके रहने ना रहने से नहीं पड़ता है। Please divine, please Baba ji, I need only one card. हमारे व्यूअर्स के पर्सन की current feeling ठीक इस वक्त हमारे व्यूअर्स के लिए क्या है? फाइनल शफल बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन की current feeling ठीक इस वक्त हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है? प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। मैरिज करना चाहते हैं, कोर्टशिप चाहते हैं, ठीक है। Three number and four number. आपके पर्सन की एनर्जी ये है कि ये आपसे मैरिज करना चाहते हैं या एटलीस्ट दोस्ती, कुछ बिजनेस पार्टनरशिप भी करना चाहते हैं आपके साथ में, और साथ में ये आपसे मैरिज भी करना चाहते हैं, दोनों ही चीज़ें हैं। या कुछ लोगों के लिए एनर्जी यहाँ पे ये होगी कि दोनों में से कोई ऑप्शन चलेगा, मतलब बट इनकी ज़िंदगी से जाओ मत, बने रहो। अगर ये मैरिज कहीं और कर रहे हैं या ऑलरेडी किसी और के साथ में कमिटेड या मैरिड हैं, तो वहाँ पे ये चाहते हैं कि आपके साथ एक अच्छा समय बिताएं, आपके साथ एक फॉर्मल मीटिंग कर लें, आपसे एक मिलना चाहते हैं एक बार ये, और कोई बिजनेस हो सकता है आपके साथ मिलके स्टार्ट करें या कोई काम धंधा आपके साथ में स्टार्ट करें, ऐसा भी कुछ ये सोच रहे हैं, मतलब एक फॉर्मल मीटिंग जहाँ पे ये नहीं चाहते हैं कि ये आ, किसी भी तरीके का अभी फ़िलहाल इनसे कोई कमिटमेंट या कुछ भी आप इस तरीके का मांगें, ऐसा नहीं चाहते हैं। बट यहाँ पे मैरिज के बारे में सोच ज़रूर रहे हैं, ठीक है। एक बार मैं इसको क्लैरिफाई कर लेती हूँ बिकॉज इसने कंफ्यूज कर दिया थोड़ा सा। प्लीज़ डिवाइन मैरिज, क्योंकि बॉटम की एनर्जी कोर्टशिप की है और मैरिज भी है। ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन जो हैं अभी फ़िलहाल आपसे चाहते हैं कि आप इनके साथ में, क्योंकि ये काम कर रहे हैं, अभी कंडीशन इस तरीके की है भी नहीं कि एकदम से आपसे मैरिज कर सकें, तो कभी अभी ये चाहते हैं जस्ट एक फॉर्मल मीटिंग कर लो, मिल लो और कोई बिजनेस साथ में स्टार्ट कर लेते हैं, बाद में देखेंगे तो हम मैरिज कर लेंगे, ठीक है। लेकिन मैं फिर भी एक बार क्लैरिफाई कर लेती हूँ। प्लीज़ डिवाइन मैरिज को क्लैरिफाई करिए, मैरिज यहाँ पे क्या कह रहा है? Please divine final shuffle Baba ji, marriage यहाँ पे क्यों है प्लीज़ बताइए।
यस, ये अपना प्यार भरा कप आपको ऑफर करना चाहते हैं और ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। यहाँ पे ये चीज़ है। अगर जिन लोगों की पर्सन ऑलरेडी मैरिड हैं तो ये तो भी ये आपको प्यार भरा कप ऑफर करना चाहते हैं, आपके साथ एक मिलना चाहते हैं, एक मुलाकात करना चाहते हैं, बहुत मिसिंग एनर्जी है। और कुछ लोगों के लिए जैसे मैंने पहले बताया कि ये अभी आपसे मैरिज तो नहीं कर सकते इस वक्त, इस वक्त चाहते हैं कि आप इनके साथ एक बिना किसी कमिटमेंट के, बिना किसी उसके आप इनके साथ में बने रहो, और बाद में ये मैरिज के बारे में सोचेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ है क्योंकि इनकी मिसिंग एनर्जी है बहुत ज़्यादा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है आप लोगों का रिश्ता अगर नया है तो आपके पर्सन अभी चाहते हैं, आपके three number four number important हो सकता है आप लोगों के लिए। अभी ये चाहते हैं कि आप इनके साथ एक दोस्ती कर लो, आगे चल के देखेंगे अगर इनके इमोशंस डेवलप हो गए तो ये आपके साथ में मैरिज करेंगे, ठीक है। फिलहाल ये चीज़ है क्योंकि इमोशंस दोनों ही सिचुएशन में होंगे, अगर पुराना रिश्ता भी होगा तो भी, क्योंकि यहाँ पे भी queen of wands and king of cups की एनर्जी है। मतलब आपके पर्सन के अंदर आपके लिए इमोशंस हैं बट आपके अंदर उनके लिए इमोशंस नहीं है। तो ये चाहते हैं कि जब वो इमोशंस डेवलप हो जाएं, ठीक है, तब ये आपसे मैरिज करेंगे। यहाँ पे चीज़ें, तब तक के लिए एक फॉर्मल मीटिंग कर लो, साथ रह लो, थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं, ये इनकी एनर्जी है। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स को क्या मैसेज देना चाहते हैं, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। I need only one card, please divine, please Baba ji, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं, प्लीज़ बताइए। I miss you so much and I can't live without you. Yes, आपके पर्सन आपसे कहना चाहिए I am crying for you only, ठीक है। आपके पर्सन आपसे कह रहे हैं कि ये आपके लिए रोते हैं बहुत ज़्यादा और ये आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं और ये आपके बगैर नहीं रह सकते हैं, ठीक है। इसलिए तो हो सकता है कुछ लोगों के पर्सन अभी मैरिज नहीं कर सकते तो वो चाहते हैं कि लेकिन दूरी मत बनाओ इतना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपको, ठीक है। तो प्यार तो समझो इनका, ऐसा ये चाहते हैं। तो ये थी हमारी आज की रीडिंग, उम्मीद है आपसे रेजोनेट की होगी, गाइडेंस मिली होगी। अगर रेजोनेट किया, गाइडेंस मिली है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, till then bye bye, take care, stay positive, stay happy, love you all.